हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम सीखेंगे एक संयुक्त अक्षर। संयुक्त अक्षर मतलब उसमें दो आवाज़ें मिली हुई हैं, दो अक्षरों की। जैसे ये है क्ष, इसमें थोड़ी सी जीभ पीछे की तरफ़ से छूती है और आगे से क्ष दांत मिलते हैं और होठ हमारे थोड़े खुलते हैं। क और श की आवाज़ अगर एक साथ जल्दी से आए तो ये होता है क्ष। क्ष क्षत्रिय। क्षत्रिय कौन होते हैं? जो सोल्जर्स होते हैं, जो बॉर्डर पर रहते हैं, दूसरी दुश्मनों से हमें बचाते हैं। इसको देखो, बहुत आसान है, बच्चे ध्यान से देखेंगे कैसे लिखते हैं। स्टैंडिंग लाइन और फिर ऐसे टेढ़ा टेढ़ा तिरछा तिरछा ऊपर तक गए ब्लू लाइन तक, वापस पीछे की तरफ़ घूमे, एक मोटा पेट बनाया और एक पिगी टेल बना दी। आसान है, लेकिन बच्चे ध्यान से देखेंगे। सीधी लाइन बनाई, फिर तिरछा तिरछा ऊपर गए ब्लू लाइन तक, पीछे को मुड़े, एक छोटा सा गोल बनाया, एक मोटा पेट आगे आकर बना दिया और एक बना दिया ऐसे पिगी टेल, छत की लाइन। पेंसिल बिल्कुल नहीं उठानी। फिर से देखिए, सीधी लाइन, तिरछा ऊपर गए, पीछे मुड़े, मोटा पेट बनाया, पिगी टेल, छत की लाइन। सीधी लाइन बनाई, तिरछा ऊपर गए, पीछे मुड़े, मोटा पेट बनाया और एक पिगी टेल, छत की लाइन। अब बच्चे देखेंगे बुक में कैसे लिखना है। सीधा आए, ऊपर गए, पीछे मुड़ के गोल बनाया, मोटा पेट और तिरछी लाइन, छत की लाइन। क्ष सीधी लाइन बनाई, तिरछा ऊपर गए, पीछे मुड़कर गोल बनाया, फिर मोटा पेट आगे लाके बनाया और पिगी टेल, छत की लाइन। बच्चे ये दोनों पंक्तियाँ बहुत सुंदर सुंदर कर लेंगे।